हिंगनघाट शहर के विठोबा चौक से विधायक समीर कुणावार के निवास स्थान की ओर जाने वाले सड़क पर कल रात को सड़क पे खड़ा ट्रक अचानक जमीन में धंस गया, जिससे एक पल के लिए शहर में भूकंप आने की आशंका व्यक्त की गई। लेकिन सड़क पर खड़ा ट्रक भूकंप के कारण नहीं तो सार्वजनिक बांधकाम विभाग द्वारा किए गए पेवर ब्लॉक की वजह से जमीन में धंसने की बात सामने आई है। संबंधित ठेकेदार ने काम चलाऊ तरीके से काम करने से पार्किंग किए गया खड़ा ट्रक अचानक जमीन में एक से डेढ़ फुट धंस गया। इस हादसे से सार्वजनिक बांधकाम विभाग द्वारा किए काम में कोताही बरतने की पोल खुल गई है। मतदार संघ के विधायक समीर कुणावार के सामने के सड़क पर यह होता तो इस ठेकेदार ने जगह जगह पर किए काम का हर्ज होगा, इसकी कल्पना की जा सकती है। रोड के बाजू में सार्वजनिक बांधकाम विभाग द्वारा पेविंग ब्लॉक करने पूर्व उस पर मुरम खड़ी डालकर धूमस करके कंक्रीट किया जाना चाहिए था, लेकिन पेविंग ब्लॉक लगाते समय इस काम में कोताही बरती गई। इस तरह सड़क पर खड़े ट्रक का जमीन में धंसने से इस काम के बोगस होने की बात का भांडाफोड़ हुआ। साथ ही सार्वजनिक बांधकाम विभाग के अधिकारियों ने भी इस पर कोई ध्यान नहीं दिया, ये बात भी उजागर हुई है। ठेकेदार ने सीधी मिट्टी की पाट पर ही पेविंग ब्लॉक डाली, जिस वजह से जमीन में अनेक प्रकार की गीलापन आने से 30 टन वजनी ट्रक का भार वो पेवर ब्लॉक सहन नहीं कर सका और खड़ा ट्रक जमीन में धंस गया। सुदैव से इस प्रकरण में किसी प्रकार की जीवित हानि नहीं हुई, लेकिन ट्रक का भारी नुकसान हुआ। शहर में इसी प्रकार से कई जगह पेवर ब्लॉक के काम सार्वजनिक बांधकाम विभाग द्वारा किए गए और इसी तरह के हादसे होने की संभावना जताई जा रही है। INBCN news के लिए हिंगनघाट से रवि योनौरकर की रिपोर्ट।